हाई फ्रेंट्स यूर्वर्य मोस्ट वैलकॉम और यूनिक स्टेडी विदाज यह दोस्तों मैं इस चैनल को पर नेट जैरफ फर्स्ट पेपर और जोग्रोफी दॉलों की बिल्कुत सिस्टमेटिक देंसे क्लासे चला रखाँ आप मेरी सबी क्लासे जोइन कर सकते हो देखो म और जिजनल क्लान ही यह पढ़ा चुका हूँ और पढ़ेंगे मैं जो ओसीनोग्राफी है उसे कंटिनू कर रखा हूँ जिसमें आज हम हिंद माशागर के बढ़ना है बारें पढ़ेंगे इससे पहले मैंने परसांत माशागर, अट्लांटिक माशागर, मगने तड, मगने पर जो सबसे पहले हम चैप्तर साथ के बारें देख़ लेते हैं। हम डिसकस करेंगे लिए हिंद माशागर के बारें इंडियन ओशियां। हिंद माशागर का चेतर कुछ इस तरीके से हुरता है जो ये वाली पांडरी है, इस में ये वाला इस्षा है ऐNS हं에서 uncovered और यहां पर यह कुछ रपत है यह वाल धीप ऐसे और यह लीप है यहां पर यह आसठी अर्सत्रीत है जिसका मैं नक्षा बढ़ा दिया है यहां पर इस तरही के से आफ्रीका कि रहे हैं किए अफ्रीक है और यहां पर यह एक अंटार्किका है जो बहुत तरी की जादा मिस्तरी थे लेकिन मैंने इसको छोटा सा बना दिया था इस तरीके से और इसके पीछ का जो एलिया एंके वाला इस तरीके से इसका जो बीच का ये वाला एरिया है ये क्या है अब ये जो गोल बाउंडरी है वो है हिंद माशागर क्या है ये सारा का सारा हिंद माशागर है जिसकी जो उत्री सीमा है वो एसिया से है पत्समी सीमा अफ्रिका से है, पूर्वी सीमा ओस्टेलिया और एसिया से है और द्रक्षिन सीमा अंटार्टिकर, अंटार्टिका से है, ठीक है, समझ में आगा होगा, पैचान के होगे इसे हैं हिंद महासागर को, अब हम आगे चलते हैं भई लोगो, हिंद महासागर एक ऐसा महाशागर है जिसका नाम करन किसी देश के नाम जानी हिंदुस्तान भारत के नाम करन कि एसा कुछा महाशागर है जिसका नाम करन किसी देश के नाम के आदार पर रखा गया है तो वो है हिंद महाशागर जिसका नाम करन हिंदुस्तान के आदार पर रखा गया है हिंदुस्ता कहते हैं जो प्लाचीन हम किनकी बात करें गरंत होगी तो प्लाचीन तम गरंतों में जो हिंद मासागर था उसको रत्नाकर कहते थे क्या कहते थे रत्नाकर हिंद मासागर एक अर्दमासागर इस कारण है क्योंकि यहां से करक रेखा गुजरती है और यहां से विश्वत रेखा गुजरती है तो दक्षणी कोलार्ज में तो पूरे में हिंद मास आगर फैला हुआ पूरे में दक्षणी कोलार्ज भी नहीं फैला हुआ क्योंकि 30 दिग्री अक्सांस के आजपास जो 30 दिग्री दक्षणी अक्सांस है उसके आसपास से अंटार्क्टिक महाली पिस्टार्ट हो जाता है और उत्तर में केवल करक नेका तक विश्टरीत है क्या है करक नेका तक विश्टरीत है तो एक तरीकी से हम बोल सकते हैं कि जो हिंद महासागर है वो एक गोलार्द में विश्टरीत है क्योंकि ये दक्षें में भी बिल्कुल 90ड़ अकसांस तक विस्त्रित नहीं है नाहीं उ्त्तर में उत्तर में फी म से तो 1.30डि के tu व र्स रिपका उप पॉस्तर रहे हैं जिसमें भी यह वाला बार्च śट रहे है इनका आधाई है तो इसा आधार करन कह सकते हैं कि जो अट्लांटिक महाशागर है वो एक अर्द महाशागर है यह जिस लुकाव कीस का सबसे बड़ा महाशागर है जिसमें सबसे बड़ा परसांद फिर अट्लांटिक और फिर हिंद है ठीक है इसका छेत्र फिल है 734,25,550 वर्ग किलोमेटर कितना है 734,25 वर्ग किलोमेटर 7.34 करोड किलोमेटर कितना है 7.35 करोड वर्ग किलोमेटर 9.35 अफ्रीका एवां और ऑस्लेलिया के डर्खिण इसिलो पर यह महाशागर की चोड़ाई करीब 10.0000 किलोमेटर किरावार क्टा पर है तक ऑफ्रीका वे ऐस्लेलिया के तक पर पर अफ्रीका बे उस टिलेटे तक्षिन शिरो पर हिंद मासा के लिए चोड़ाई करी दस हजाद किलोमेटर है जिसको हम बोल सकते हैं बासाद सोंगे देखो यहां की बात की लिए यहां पर अफ्रीका के यहां से लेकर और यहां तकी कि जो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है यहां से लेकर अफ्रीका से लेकर और यहां तक इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है दस हजाद किलोमेटर कितनी है दस हजाद ठीक है? इसकी ओसत गहरा ही है जो 3890 मिटर या 12,762 फिट है और इसकी जो अदिप्तम गहरा ही है वो है 2152 मिटर जो भी सूंडा गर्थ की है कि हिंद महासागर्थ में सूंडा गर्थ है जो कि इसकी अदिप्तम गहरा ही रखता है 2100, 1852 मिटर क्यों सरा आ जाता है कि हिंद महासागर्थ की अदिप्तम गहरा ही कितनी है 1852 मिटर है हिंद महासागर्थ का सब गहरा गर्थ हों सा है सूंडा गर्थ जिसकी गएनने कितनी है? 1.82 मिंटर अब उसके आगे चलते हैं हिंद माराशागर की जो उत्री सीमा है वो दक्षनी एसिया के दवारा होती है पूर्फी सीमा हिंदेषिया जिसको आपँ इंडोनेसिया बोलता है हिंदेशिया को इंडोनेसिया भी बोला जाता है और ओस्ट्रेलिया से है पत्मी सीमा अफ्रिका से है और दिक्ष्नी सीमा अंटार्टिका से है एक बार दिखा दे तौन आपको देखो यह है क्या यह है हमारा हिंदमाज आगर इसकी जो पूर्वी सीमा है ये हिंदेशिया का छेतर है जिसको हम इंडोनेशिया बोल रहे हैं और ये कह है ओस्टेरिया तो इसकी पूर्वी सीमा ओस्टेरिया है हिंदेशिया से है पस्मी सीमा अफ्रिका से है उत्री सीमा दक्षनी एसिया से है इसको एसिया हो सकते हैं और जो दुनर मेंतार्टिकासे Oh Yeah है अब हम आगे चलते हैं हिंद महार सागर का नित्तन खार हे दो देखो हिंद महार सागर में छेत्रफल 4.2 % है मक्रिध अधाल का छेत्रफल है जो 6.5 % है हिंद महार सागर में गैनसागरे मैदान का छेत्रफल 80.1% है यह तीन बाते हैं इनको अच्छी तरह किसे जाना रखने हैं आपको बहुत प्यारी प्यारी बाते हैं ठीक है नौट करके लिखना है आपको यहाँ पर नौट लिखाव है एक बार नौट दिखा जाता हूं आपको यह नौट दिख गया होगा नौट का टी इदिख रहा है एल ओ नहीं दिख रहा कोई दिक्कत नहीं है हिंद महासागर का मगनतर एवं मगनधाल के छित्रफल में तीसरा इस्तान है जो हिंद महासागर है उसका मगनतर एवं मगनधाल के छित्रफल में तीसरा इस्तान है गहन सागरे मैदान के छित्रफल में दूसरा इस्तान है जो हिंद महासागर है उसका मगन तट और मगन दाल में के छेतरफल में तीसरा हिस्तान है और घहन सागरे मैदान के छेतरफल में दूसरा हिस्तान है ठीक है कि मगने तट मगने धाल घेन सागरे मैदान यह मैं जब मगने तट मगने धाल और घेन सागरे मैदान पढ़ा है था उसमें पढ़ा चुका हूँ हिंद मार सागर का 60% भाग 6,000 से 4,000 मिटर घेरा गंबिर सागरे मैदान है यहां पर खाई एवं गरतों का अबाओ है इसमें एक गरता है मैतकून वो है सुन्दा गरत ठीक है अब हम आगे बात करते हैं महादीप्या मगने तटों की अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी में सबसे चोड़ा मगने तट पाया जाता है किसमें अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी में सबसे चोड़ा मगने तट पाया जाता है जहां इसकी अधिक्तम चोड़ाई 640 किलो मेटर है ठीक है इस महाद सागर के पस्मी भाग में मगने तट की चोड़ाई जबकि पूर्वी भाग में मगने तट शक्र है कि जो हिंद महाद सागर है इसके जो पस्मी भाग के मगने तट की चोड़ाई है वो अधिक है क्या है अधिक है जबकि पूर्वी भाग में मगनितर शक्र है अरब सागर एवं बंग्दार की खाड़ी में इसकी चोड़ाई सबसे अधिक है जबकि अंटार्टिका एवं उस्टेलिया एवं इंडोनेसिया की समीप मालिक्या मगनितर शक्र है देखो यह दोनों बाते बिल्कुल एक ही है कि जो हिंद माहसागित का पस्मी भाग है वहां पर मगनितर की चोड़ाई अधिक है और पस्मी भाग में अरब साकर और बंगा की खाड़ी है जबकि जो पूर्वी भाग है जहां पर अंटार्टिक जहां पर ओस्टेलिया इंडोन यह हमने डाइग्राम बनाया है प्यारा सा डाइग्राम है मेरे को तो भोत्मा है सांदार लगा यह आपको कैसा लगा होगा मेरे को पता नहीं कमेंट करके जरूर बताना कि यह मैंने डाइग्राम कैसा कितना सांदार बनाया है ठीक है यह है क्या है यह है थोड़ा सा ओ यह है हमारे जो हिंद मार्शागर की कटक हैं उनका यह डाइग्राम है कटकों का जिसमें हम कटकों को पढ़ेंगें बिल्कुल डिटेल से तो इसके लिए मैं पहले पैन चैंज कर लेता हूं और पैन ले लेजे हम रैड गला वाला टीक है और अब हम पॉंट तो पढ़ते हैं देखो सबसे पहले हम स्टार्टिक से लेते हैं यहां पर तो क्या है तो रोग पढ़ते जाते हैं फिर लेते जाएंगे साथ के साथ यहां पर जो कहा है यह भारत के दक्षन में जो यह लाल वाली पाउंडरी है इसके और इस ब्लू वाली पाउंडरी के बीच में मगनेतर विश्ट्रीत है जो यह ब्लू वाली boundary है उसके और इस लाज वाली boundary के बीच में क्या है मगनतर है ठीक है और बीच में यह जो रेड वाली boundary है इसके जो बीच का चेतर है वो मगनतर है तो यहां पर देखो 90 degree पूटवी कटक है तो एक एक चीज दिखा देता हूं में देखो एक एक चीज ले लिटा है हमने स्टार्टिंग से ही देखो यहां पर यह क्या है बंगाल के खाड़ी और बंगाल के क्या है अंडमान निगोबार कटट ठीक है उसके बाद यहां पर भारत में जस्ट नीचे जब भारस्त के दर्ख्षन की ओर जाएंगे तो यहां पर है लक्षदी चागोस कटक और बंगाल की खाड़ी में जो अंडमान और निकोबार कटक है उसके दर्ख्षन में 90 डिग्री पूर्वी कटक है जो 90 डिग्री देशांदर के बिलकुछ समाना अंतर है यहां पर यह सुंडागर्द है इसके अलावा यहां पर यह शाकुत्रा चागोस कटक है यहां पर जो जिलस कटक है यहां पर कॉल्सबर्ण कटक है फिर मेडगासकर के निकल यहां पर मेडगासकर है यहां पर मेडगासकर है तो मेटागास करके दक्षण में दक्षण मेटागास करनी कटक है जो यह रहा है इसके लावा दक्षण मेटागास करनी कटक के दक्षण में प्रिंस एडवर्ड क्रोजेट कटक है जो दक्शन मेता खास के नी कटक है उसके जस्ट दक्शन में प्रिंस Eadward क्रोजेट कटक है ठीक है और जो 90 डिग्री पूर्फी कटक है उसके जस्ट दक्शन में और लक्ष दीप चागोस कटक के जस्ट दक्शन में कौन सा है Amsterdam Sandball पठाद है ठीक है ये समझ में आ गया हुगा आपको इन कटको का डाइग्राम प्लीज मैंने ये डाइग्राम कैसा बनाए ये आप ज़रूर कमेंट करके बताना मेरे को इसे confidence आए जिससे मैं और भी बेस्ट डाइग्राम बनाने के कोशिश करूँ ठीक है अब हम बात करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं हिंद माशागर में अटलांकिक माशागर के समान मद्यवर्ती कटक है कि हिंद माशागर में अटलांकिक माशागर के समान मद्यवर्ती कटक है अब आगी आजाते हैं हिंद मारशागर का मद्यवर्ती कटक भारत के दक्षन से प्रारंग होकर दक्षन में अंटार्टिका तक फैला हुए कि जो यहां पर क्या है अंटार्टिक है इसके दक्षन में क्या है अंटार्टिक है इस एरिया में अंडार्टिक है तो जो हिंद मार्शागर का मगन कटक है वो भारत के दिक्षन यहां से लेकर और बिल्कुल नीचे तक अंडार्ट का तक विस्तरीत है कहां तक विस्तरीत है इस तरीके से अंडार्ट का तक विस्तरीत है तो जो हिंद मास चागर का कटक है वो भारत के द्रक्षन से लेकर और अंडाट का तक विश्थरीत है ठीक है आगे हम बात करते हैं भारत के द्रक्षन से लेकर आजपास इसे लक्षदीप चागोस कटक कहते हैं जहांपर लक्षदीप और माल दीप इस्तित है तो देखो भारत के दक्षण में इसे लक्षदीप चागोस कटक बोलते हैं क्या बोलते हैं भारत के दक्षण में इसके आजपास इसको लक्षदीप चागोस कटक बोलते हैं और लक्षदीप चागोस कटक के ओपर ही लक्षद दीप और माल दीप, दोनों दीप इस्तीत हैं, ठीक है? उसके बाद बात करते हैं, भूमत्य रेका से रेकर, तीस बिग्री दक्षर तक इस कटक को चागुष, सेंड और कटक, अध्वा, हिंद मासाग्रिय, वो भार कहते हैं, देखो, यह राद, दिखो, क्या था, कि यहां से विश्वत रेका जाती है, सम्टिंग यहां से जाती है, विश्वत रेका, और विश्वत रेका से लेकर, 10 डिगरी दखनी अक्सांस जो यहां तक है यहां पर क्या है? 30 डिगरी दखनी अक्सांस है यहां पर यहां पर क्या है? 30 डिगरी दखनी अक्सांस है तो विश्वत रेखा से लेकर 30 डिगरी दखनी अक्सांस तक एमस्तर डम सेंड़ बोल पठार है कौन सा है MS-DADAM, SENTBOL, PATHAR, VISTRIT कहां से लेकर विश्वत रेखा से लेकर 30 दिगरी दखन अक्सांस तर तो देखो भाई लोगो ये विश्टरित है इस तरी कैसे यह आपको दिख रहा है बिल्कुल दिख रहा है आपको यह बाला ठीक है अब उसके बाद हम आगे चलते हैं 30 दिगरी दखन अक्सांसे दखन में यह हैं विसाल अंत्य समूत्री PATHAR का रूप दहरन कर लेता है जिसे MS-DADAM, SENTBOL PATHAR कहा जाता है क्या कहा जाता है MS-DADAM, SENTBOL PATHAR कहा जाता है क्या था कि 30 दिगरी दखन अक्सांसे दखन में यह हैं विसाल रूप दहरन कर लेता है 30 दिगरी दखन अक्सांसे दखन में यह हैं विसाल अंत्य समूत्री PATHAR का रूप दहरन कर लेता है जिसे MS-DADAM, SENTBOL PATHAR कहाता है 90 degree पूर्वी कटक यह है 90 degree पूर्वी अक्सांस के साथ साथ उत्तर से दक्षन दिसामें विश्तरित है जो अंडमान निकवार यहांपर 90 degree पूर्वी देशांद रहे यह अक्सांस मैंने गल्ट लिग दिया है यहांपर देशांद रहे हैं कि जो 90-D पूर्वी कटक यह einen 90 degree पूर्वी देशांद यहांपर आपको देशांद करना है क्या करना है इस अक्सांस के जगाह देशांद करना है देशांटर के साथ साथ उत्तल से दक्षिन दिसामें विश्द्रेत है, जो अंड़माल-निकोबाल कळतक है, देखो ये जो 90 डिग्री पूरफी कटक है, जो 90 डिग्री पूरफी देशांटर के समाला अंतर इस्तित है, जो की लक्षदीक चागुष कटक से लेकर अंडवार निकोबार कटक से लेकर यहां पर कुछा है अंडवार निकोबार कटक है तो जो 90 डिग्री पूर्वी कटक है वो 90 डिग्री पूर्वी देशांतर के समाना अंतर अंडवार निकोबार कटक जो यहां पर है इससे लेकर दक्षन में एमस्ट एडम सेंड पॉल पठार के बीच में विस्तिरिद है ठीक है उसके बाद आता है मेडा गासकर के निकट मेडा गासकर कटक है यहाँ पर है मेडा गासकर है और मेडा गासकर के निकट मेडा गासकर कटक है जिसको दक्षणी मेडा गास करणी कटड़ भी बोलते हैं उसके बाद है 40-45 तीज़ी दक्षणी अक्षांस के बीच प्रिंस एडवर्ड क्रॉजेट कटड़ ओ 40 x 50 तीवी डक्षणी अक्षांस यह 40 है और यह 50 है इन दोनों अक्षांसों के बीच प्रिंस एडवर्ड क्रोजड क्टक है, कौनस है? यह जो शुक्त कना है इसका नाम है प्रिंस एडवर्ड क्रोजड क्टक जोग browsing 40-50 दिद्ड शींच बीच इस दित है पूर्वी कटक है जो 90 डिक्री पूर्वी दिशांदर के समाना अंतर विश्द्रीत है ठीक है अब भाई आजाते हैं आगे द्रोणी अत्वा बेसिन तो यहां हम बात करने वाले हैं हिंद मार्शागों के कुछ द्रोणी और विश्द्रीत हैं तो भाई लोगों अच्छी तर बेसिन हैं सोमाली बेसिन हैं मौरिसस बेसिन हैं नेटाल बेसिन हैं अंडमान बेसिन हैं अगुलहास बेसिन हैं अट्लांटिक हिंद अंटार्किटिक द्रोणी हैं कोकोस किलिंग द्रोणी हैं पूर्वी हिंद अंटार्किक द्रोणी हैं तो यह कुछ द्रोणी या बेसिन हैं जिनको आपको ध्यान रखना है यह सारे सारे हिंद महासागर नहीं है और वो तीन इन द्रोणियों में से दे देता है और चोछी द्रोणी अलग दे देता है क्यों सर किसी भी तरीके से पूंचे हमें इतनी स्यांदार वाली प्रेपरेशन करनी है कि हम उसका आंथर बेकु सही दे अब आजाते हैं बाई मद्यवर्ती कटक पर इस्तित दीप जो मद्यवर्ती कटक है हिंद महासागर का उसके उपर इस्तित दीप है लक्ष दीप है माल दीप है चागोस है न्यू हैमस्टर डम है सेंट पाल है और कर्डूले दीप है यह कुछ दीप है जो मद्यवर की कटक पर इस्तित्र हैं कौन-कौन से लक्षदिप, माल्दिप, चागूस, न्यूब, एमनस्टेडब, सेंटिपॉल और कर्गूलेर उसके बाद हम हिंद माशागर के दीपों की बात करते हैं कि हिंद माशागर में कौन-कौन से दीप हैं मेडगासकर है, स्रीलंका है, जाबा है, सुमात्रा है, अंडमा निकोबार है, रियूनियन है, जंजीबार है, मोरिसस है, कोमोरो है, माल्दिप है, सेसिलस है, डियागो कार्सिया है, कोकोज है, अम्रे दिज है तो ये कुछ द्रीप है जो हिंदमा सागर के पर्षिते द्रीप है ठीक है अब भाई आजओ आगे सीमान्द सागर हम कुछ सीमान्द सागर की बात करते हैं जैसे फारस की खाड़ी है लाल सागर है अदन की खाड़ी है मोजामिक चैनल है ओमान है कच्च की खाड़ी है खंबाद की खाड़ी है और ओमान की खाड़ी है तो ये कुछ सीमान तसागर है अब हम बात करते हैं और भी डीपली तरीके से माधी प्याए खंडों के टुकडे से बने दे कि मादीप्य खंडों के तूटने से बने दीव, अंडमार निकोबार है, स्री लंका है, मेडागासकर है और जंजिराबार है कि अंडमार निकोबार, स्री लंका, मेडागासकर और जंजिराबार ये मादीप्य खंडों के तूटने से बने दीव है उसके बाद हम बात करते हैं परवाल दीप, तो परवाल दीपों के दो एक्जाम्पल हैं माल दीप और लक्स दीप, कि माल दीप और लक्स दीप दो परवाल दीप हैं, उसके बाद हम बात करते हैं ज्वाला मुखी दीप, मौरिसस और री यूनियन, ये दो ज्वाला मुखी दीप हैं कौन-कौन से मोरिसस और रियोनिय हैं आगे बात करते हैं हिंद महार्शागर के पूर्वी भाग में अपके शक्रत कम दीप हैं हिंद महार्शागर के पूर्वी भाग में अपके शक्रत कम दीप हैं और प्लीज अब मैं आगे बढ़ू इससे पहले मिली आपसे एक कि प्लीज चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें, बैल आइकल को दबाएं, जिससे आप मेरा कोई भी वीडियो ना शोड़ पाएं. क्योंकि मैंने बहुत ही अच्छा कंटेंट त्यार करने की कोशिस की है, तो उसका मेरे अकोर्डिन बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि मैं आपके अकोर्डिन कंटेंट प्रवाइड करवा रहा हूँ, ठीक है, तो देखो, यहां पर बंगाल की खाड़ी है, यहां पर कच्च की खाड़ी है, ठीक है, यहां पर अदन की खाड़ी है, यहां पर लाल सागर है, यहां पर अंडबान सागर है, यहां पर जावा सागर है, और यहां पर मोजामीड चैनल है, किस-किस के बीच, अफ्रीका और मेटाकास्कर के बीच मोजामीड चैनल है, और यहां पर अंटार तो इसी के साथ हमारा जो आज का ये हिंद मार्शागर का वीडियो है वो कंप्लीट होता है इसमें मैंने गर्थ नहीं बताई गर्थ ना बताने का कारण है क्योंकि मैं गर्थों के उपर एक स्पेसिल वीडियो बना चुका हूँ जिसमें पर्षानत आट्लाÃ्टी को हिंद के गर्थों का विश्तरिद गौ przest twor किया है कि उतरी हिंद मार्शागर्थ रख्री हिंद मार्शागर्थ सबसे गहरा गर्त सबसे प्रमुद हो गर्त सबसे कम प्रमुद को गर्त बिल्कुल डिटेल से तो प्लीज गंटों के लिए आप उस वीडियो को देखो और ऐसे ही और बहुत सारे वीडियो देखने के लिए कम्प्लिट जोग्डों भी पढ़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राब करो बेल आइकन को दपाओ फिर मिलते हम नेट्स में के लिए साथ थैंक्स देखने के लिए बाई